देवरह बाबा और इंद्रा गांधी का कनेक्शन, कॉंग्रेस पार्टी की रहस्य मई कहानी, आखिर कैसे मिला कॉंग्रेस पार्टी को हाथ वाला सिंबल, जानने के लिए देखिए यह पूरी रिपोर्ट अंग्रेजों से देश को आजादी की लड़ाई लड़ने के लिए कॉंग्रेस की स्थापना हुई थी, आजादी मिली तो देश की प्रमुख राजनितिक पार्टी बन गई, उसके बाद से कॉंग्रेस में समय समय पर तूट होती रही और इसका चुनाओ चिन भी बदलता रह अभी कॉंग्रेस का चुनाओ चिन पंजा है कुंग्रेस का चुनाओ चिन पंजा किसके दिमाक क्यू पजह है ये शायद बहुतेरे लोग को मालूम ना हो, इसकी रोचक कहानी भी है हाला कि पंजज चुनाव चिन्न के पहले कॉंग्रिस के दो और चुनाव चिन्न भी रहे कभी गाय बचड़ा और जोड़ा बैल भी कॉंग्रिस के चुनाव चिन्न होते थे इंद्रा गांधी ने 1975 में देश में बरजन्सी लगा दी इमर्जेंसी की बुनियाद 1974 में शुरू हुए च्छात रांदोलन से पड़ी जिसे नेत्रत तुदेकर जैप्रकास नराण ने राष्ट्रिव्यापी बना दिया था इमर्जेंसी का खाम्याजा 1977 में हुए लोकसभा चुनाओं में इंद्रा गांधी को करारी हार के रूप में भुगतना पड़ा कॉंग्रेस की इतनी बुरी हार हुई कि अब उसके पुनार जीवित होने पर भी लोगों को संदे था लेकिन चुनाओं चिन्न बदलते ही अगले चुनाओं में कॉंग्रेस ने जवर्दस ठंक से वापसी की इंद्रा पहुच गई बाबा की शरण में लोकसभा के चुनाओं में बुरी तरे मात खाने के बाद कॉंग्रेस में मयुशी थी हार इतनी बुरी थी कि कॉंग्रेस के सरवाइवल का कोई रास्ता भी किसी को सूज नहीं रहा था हार के कारण तो पता थे लेकिन इसे कैसे नया जीवन मिले और इस पर कॉंग्रेस ने लगातार मन्थन जारी रखा उसी दोरान कॉंग्रेस के किसी नेता के दिमाग में ये बात आई कि छवी बदलने के लिए एक चोना पार्टी का सिंबल बदल दिया जाए इसके साथी उस नेता ने इंद्रा गांधी को उत्तर प्रदेश के पुर्वांचल में रहने वाले सिद्ध संथ देवराहा बाबा के दर्शन की शलाह दी थी आशिरवादी हाथ बन गया चुनाव चिन्द अपने करीबियों की सलाह पर इंद्रा गांधी देवराहा बाबा के दर्शन के लिए उत्तर प्रदेश के जिला मुक्छाले देवरिया से तकरीबन 40 किलोमीटर दूर उनके आश्रम पर गई बाबा से जो भी मिलने जाता था उसे वो हाथ उठा कर आशिरवाद देते थे उन्होंने इंद्रा गांधी को भी दर्शन दिखने के बाद उसी अंदाद में हाथ उठा कर आशिरवाद दिया बताय जाता है कि वहाँ से लोटने के बाद इंदरा गान्धे ने कॉंगरेस का चुनाओ चिन्न का गाए बचला की जगए पंजा करने के लिए चुनाओ आयूक से आगर्ह किया उससे किसी को भी अनुआ नहीं ता कि वो फिर से उट पाएगी दिवरहा बाबा के अशिरवाद और पंजा चुनावचिन मिलने के बाद धाईस साल बाद लोकसवा चुनाव की मध्यावधी चुनाव में इंद्रा गांधी ने पूरे दमखम से सत्ता में वापसी की थी तूटी रई कॉंग्रेस बदलता रहा इसका चुनावचिन आजादी के बाद चुनावचिन कई बार बदला आरभ इसका चुनावचिन जोड़ा बैल था इंद्रा गांधी 12 नूंबर 1990 को कॉंग्रेस से निकाल दी गई तब उन्होंने काउंग्रेस आर नाम की पार्टी का गठन किया काउंग्रेस आर का चुनाओ चिन्दक गाए बचला था काउंग्रेड का गठन 28 डिसमबर 1885 को हुआ था और इसकी स्थापना अंग्रेज ये एओ हूम ने की थी कॉंग्रेस के पहले अद्दक्षे ब्योमेश चंद्र बनरजीत बने थे जिस समय कॉंग्रेस की स्थापना हुई उस समय इसका उद्देश अंग्रेजों की गुलामी से भारत की मुक्ती थी आजादी मिलने के बाद कॉंग्रेस भारत की प्रमुक्रा नितिक पार्टी बन गई आजादी मिलने के बाद महत्मा गांधी ने कहा था कि कॉंग्रेस की गठन का उद्देश पूरा हो गया अब इसे खत्म कर देना चाहिए कॉंग्रेस विरोधी लोग आज भी मात्मा गांधी की उस बात को अक्सर दोराते रहते हैं 1977 में कॉंग्रेस का जो हाल था वही 1984 में भी विपक्ष का था इंद्रा गांधी की 1984 में हत्या के बाद तो कॉंग्रेस इसकदर उभरी कि विपक्ष का सूपड़ा ही साफ हो गया राजिव गांधी की नितरत में हुए लोकसभा के चुनाओं में कॉंग्रेस को एक तरफा बहुमत मिला हाला कि राजिव गांधी की सरकार में रक्षामंत्री रह विपी सिंग ने वो फोर्स तो घुटाले को लेकर बगावत कर दी और कॉंग्रेस को 1998 में सत्ता से बाहर होना पड़ा विपी सिंग ने कॉंग्रेस छोड़ कर जनमोर्चा नाम की नई पार्टी बनाई भाश्पा और वामपंथी दलों के सहारे वो प्रधानमंत्री बन गए मंडल आयो की सिफारिस लागू होने पर विजएपी ने समर्थन वापस ले लिया और विपी सिंग की सरकार गिर गई जनमोर्चा भी बिखर गया जनमोर्चा के तूटने पर जनता दल जनता दल यू और राज़त जेडियू सपा जैसे कई दल अस्तित्व में आये कई नेताओं ने अपने दल बना लिए समय समय पर कॉंग्रेस से निकल कर कई नेताओं ने अपने अलग अलग दल बना लिए पश्चिम बंगाल में तुर्णमूर कॉंग्रिस, अंद्रप्रदेश में वायरस कॉंग्रिस, माराष्ट में राष्ट्रवादी कॉंग्रिस पार्टी, 36 गड़ में स्वर्गिया अजीत जोगी की जनता कॉंग्रिस, बीजू जनता दल जैसे दल तो आज भी है, काई और दल भी बने पर समय के साथ मिट गए, चौधरी चरण सिंग ने लोगदल बनाया, जो राष्ट्री लोगदल के नाम से आज भी है, कॉंग्रिस से अलग होकर अपनी पार्टी बनाने वाले नेताओं में कुछ तो बाद में कॉंग्रिस में लोट आए, प्रणाव मुखर जी, अ कॉंग्रिस से निकलने के बाद अभी अपनी पार्टी के सर्वे सर्वा बने हुए हैं, आईए जानते हैं सिद्ध शंत, दिवराहा बाबा के बारे में, दिवराहा बाबा ने जीते जी ना अपने जब तप और सिद्ध संत होने का कोई तावा किया, और ना ही किसी को उनकी उम्र के बारे में कोई जानका दी रही लोग बताते हैं कि उनकी सबसे बढ़ी खुबी ये थी कि वो बिना पताएं लोगों के मन की बात जान लेते थे उनका नाम देवरहा बाबा शायद इसलिए पड़ा कि वो उत्तर प्रदेश के दिवरिय जिले में रहते थे उनकी उम्र का कोई पुक्ता प्रमान नहीं मिलता लेकिन उनके भक्त 200 से 500 साल उम्र बताते हैं 19 जून 1990 को वो इस संसार से प्रणाय कर गये थे लोग तो ये भी बताते हैं कि पानी की धार पर भी वो चलते थे बाबा के चमतकार की चर्चा इतनी थी कि 2011 में जार्ज पंचम भी उनके दर्शन के लिए भारत आये थे देश के दिगजरा नेता उनके भक्त थे ऐसे लोगों में राश्टपती डॉक्टर राजिंदर प्रसाद के लावा टल बहरी बाजपई बाबा का शिर्वाद लेने उनका अच्रम गई और उनके हाथ के पंजे के निशान को ही वो अपना निसान बनाई और अंत में कॉंग्रेस को फर्स से अर्स तक उठा ले गई बाहराली यह रिपोर्ट आपको कैसे लेगी मैं कमेंट बाक्स में जरूर बताएं वियोर रिपोर्ट लाइव इंडिया नियोर्ज